नमस्कार दोस्तों, टैक्स ऑन ऑनलाइन गेमिंग बड़ा ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और इस कॉन्टेक्स्ट में आप इस टॉपिक को देखिए दोस्तों कि मुझे खुद जब मैं इस विषय पर तैयारी कर रहा था सरप्राइज हुआ पढ़ते हुए कि 2024 में भारत का जो ऑनलाइन गेमिंग का मार्केट साइज है लगभग 4000 करोड़ ऑलरेडी क्रॉस करने पर है और दो हज़ार उनतीस तक लगभग 15 से 16 परसेंट की growth rate online gaming activity में भारत में आती रहेगी, because we are having such a huge, I can say biggest youth population in India. तो दोस्तों, चाहे आपको ऑनलाइन गेमिंग अच्छी लगे या ना लगे, परंतु ऑनलाइन गेमिंग प्रिवेल कर रही है। बहुत से लोग ऑनलाइन गेमिंग खेल रहे हैं, उसमें पैसा लगा रहे हैं। मैं कह सकता हूं उनमें से कुछ लोग पैसा बना भी रहे हैं। तो क्वेश्चन आता है कि ओके अनूप जी, अगर ऑनलाइन गेमिंग पे इतना काम हो ही रहा है तो फिर टैक्स ऑन ऑनलाइन गेमिंग की भी बात कर लेते हैं। तो आपकी इसी सोच को और थोड़ा मैच्योर बनाने के लिए, आपकी समझ को और अच्छे तरीके से डेवलप करने के लिए दोस्तों, यहाँ पर मैं tax on online gaming and particularly मैं इनकम टैक्स रिलेटेड विषय पर बात करूंगा। तो टैक्स ऑन ऑनलाइन गेमिंग का टॉपिक लेकर के मैं CA Anoop Bhatia आज की इस वीडियो से आपके समक्ष हाजिर हूं। दोस्तों, बात शुरू करता हूं what is ऑनलाइन गेमिंग। आप कहेंगे अनूप जी इतनी सरल बात को भी आपको हमारे को बताने की जरूरत है? नहीं सर, क्योंकि मैं लॉ का विद्यार्थी हूं, यानी लॉ पढ़ता हूं, समझता हूं, फिर आपको समझाने की कोशिश करता हूं। तो इस टॉपिक को, ऑनलाइन गेमिंग को मैं इनकम टैक्स लॉ में दी गई डेफिनेशन से समझना चाहता हूं। और सेक्शन 115 डबल बी जे, जो कि बजट 2023 या फाइनेंस एक्ट 2023 से इनकम टैक्स लॉ में स्पेसिफिकली ऑनलाइन गेमिंग पर इंसर्ट हुआ, उसने बात करी as per section 115 double J, double B J of Income Tax Act 1961, the term online game means a game that is offered on the internet and is accessible by a user through a computer resource including any telecommunication device. तो ये सर आपके सामने ऑनलाइन गेमिंग की एक डेफिनेशन के इनकम टैक्स डिपार्टमेंट इसे कैसे देखता है वो बात समझ में आई। अब कुछ लोग क्वेश्चन करते हैं कि अनूप जी ऑनलाइन गेमिंग में हम दो क्लासिफिकेशन कर सकते हैं, game of skill, game of chance. तो क्या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट इस क्लासिफिकेशन को मानता है? अनफॉर्चुनेटली नहीं। आज की डेट में income tax law game of skill, game of chance दोनों में कोई classification as such from the point of view of taxation नहीं कर रहा। दोस्तों, बजट 2023 से ऑनलाइन गेमिंग पर क्या स्पष्ट व्यवस्था लॉ में आई? जैसा कि मैंने अभी आपसे बात की कि एक section 115 double B J specifically insert हुआ जिसने कहा tax on winning from online games. ऐसा नहीं है कि ऑनलाइन गेम की विनिंग पहले टैक्सेबल नहीं होती थी, परंतु वित्त वर्ष 23-24 से एक पृथक व्यवस्था इस संदर्भ में कर दी गई। क्या 115 डबल बी जे सेक्शन आया, Notwithstanding anything contained in any other provision of this act, where in the total income of an assessee includes any income by way of winning from any online game, the income tax payable shall be aggregate of, यानी 1 अप्रैल 2023 वित्त वर्ष 2023-24 ऑनवर्ड्स अगर आपकी टोटल इनकम में ऑनलाइन गेम से कोई इनकम आ रही है, सीधे सीधे बोलूं तो विनिंग आ रही है, तो आपको टैक्स लायबिलिटी क्या लगेगी? पहला हिस्सा, amount of income tax calculated on net winning from such online game during the previous year computed in the manner as may be prescribed at the rate of 30%. जो भी आपकी नेट विनिंग होगी ऑनलाइन गेमिंग से, उस पर आपको सीधे सीधे 30% टैक्स लगेगा। दोस्तों ये रेट केवल 30% नहीं है, अगर आपकी टोटल इनकम 50 लाख से नीचे है या 50 लाख तक है तो आपको इस पर 4% का HEC health and education cess और देना पड़ेगा, और अगर 50 लाख से ऊपर की आपकी टोटल इनकम है तो आपको सरचार्ज के लिए भी तैयार रहना होगा, और ये व्यवस्था सभी करदाताओं के लिए लागू है। अब क्या रहा बाकी की इनकम का, तो 115 डबल बी जे बोला amount of income tax with which the assessee would have been chargeable had his total income been reduced by the net winning referred to in clause 1। तो आपकी ऑनलाइन विनिंग से जो नेट विनिंग हुई है उस ऑनलाइन गेमिंग की नेट विनिंग पर 30% टैक्स लगेगा, और बाकी की इनकम पर जो नॉर्मल टैक्स लगता है, जिसे मैं स्लैब रेट कह सकता हूं, या से कैपिटल गेन की इनकम है शेयर मार्केट की, उस पर 10% 15% टैक्स रेट लगती है, वो अलग से रेट्स एप्लीकेबल होगी। पर यह बात क्लियर हो गई कि ऑनलाइन गेमिंग से हुई इनकम पर आपको स्ट्रेट अवे अब 30% टैक्स लगने वाला है। परंतु इससे जुड़े बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिनका उत्तर हमें अब अभी और प्राप्त करना है, जिनकी चर्चा मैं आगे करने वाला हूं। तो दोस्तों अगर कोई मुझसे ये पूछे कि अनूप जी जो टैक्स एप्लीकेबल है ऑनलाइन गेमिंग की इनकम पर, तो वो ग्रॉस विनिंग पर है या नेट विनिंग पर है, तो मेरा उत्तर स्पष्ट होगा। जैसा कि अभी 115 डबल बी जे की रीडिंग में भी हमने लिया, tax will be calculated on net winning of the user which is the difference between the amount withdrawn and the amount deposited in the user account. सीधे सरल शब्दों में बोलूं तो आपने ऑनलाइन गेमिंग खेलने के लिए से 1 लाख जमा कराए और at the end of the year 3 lakh लेके निकल गए, तो इसका मतलब आपने 2 लाख रुपए की नेट विनिंग कमाई है। ये एक मोटा-मोटे तरीके से आपको समझना होगा कि ओके ये 2 लाख की नेट विनिंग अब मेरी टैक्सेबल होने वाली है एट द रेट 30%। परंतु दोस्तों अपने डिस्कशन को थोड़ा सा टेक्निकल करूंगा ताकि आपकी समझ और अच्छी डेवलप हो कि ये नेट विनिंग कंप्यूट कैसे होती है। अगर आपको 115 डबल बी जे की मेरी इनिशियल रीडिंग ध्यान हो तो उसमें सेक्शन में एक आ गया कि net winning as may be prescribed method से जो कंप्यूट की गई हो। तो Income Tax में जहाँ पर Income Tax एक्ट है वहीं दोस्तों Income Tax रूल्स भी होते हैं। तो Income Tax रूल्स 1962 में एक रूल 133 इंसर्ट किया गया इस विषय में स्पष्ट रूप से, विशेष रूप से, जिसमें कहा गया net winning from online games during the previous year for the purpose of section 115 double B J shall be calculated using the following formula. अब ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसी फॉर्मूले से आपकी नेट विनिंग कैलकुलेट होगी। फॉर्मूला क्या है? A plus D minus B plus C. अब आपको समझना होगा कि ओके साहब ये ए क्या होता है, डी क्या होता है, बी क्या होता है, सी क्या होता है, और ए और डी के टोटल में से बी और सी माइनस होके जो फिगर आएगा वो आपकी नेट विनिंग मानी जाएगी। तो एग्रीगेट अमाउंट, ए का मतलब है aggregate amount withdrawn from the user account during the financial year. तो हम इसे एग्जांपल के रूप में और रखना चाहते हैं तो ऐसा बोल सकते हैं कि सपोज मैंने एक पर्टिकुलर ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म पर गया और मैंने साल के 5 लाख रुपए वहाँ से विड्रॉ किए। Aggregate amount of non taxable deposit made in the user account by the assessee during the financial year, ये बी का है। तो मान लीजिए मेरी खुद की दूसरी तरह से सैलरी से, प्रोफेशन से कमाई गई इनकम से मैंने 2 लाख रुपए जमा कराए थे, जिसे नॉन टैक्सेबल डिपॉजिट माना जाएगा। Opening balance of user account at the beginning of the financial year, तो मान लीजिए जिस ऑनलाइन गेमिंग में मैं गया हूँ वहाँ मेरा साल के ओपनिंग में 1 लाख का बैलेंस था, और डी कहता है closing balance of user account at the end of the financial year, और ईयर एंड पर सर अभी भी मेरे पास में 1.5 लाख का बैलेंस ऑलरेडी खड़ा है। अब यानी मैं अभी भी ऑनलाइन गेमिंग में अगर जाता हूँ, चेक करता हूँ, तो वहाँ मेरे वॉलेट में 1.5 लाख का बैलेंस खड़ा है। तो अब जब आप ए प्लस डी करेंगे तो वो हो जाएगा सर 5 लाख प्लस 1.5 लाख यानी 6.5 लाख, और माइनस बी प्लस सी करेंगे तो वो हो गया सर 2 लाख और प्लस 1 लाख यानी 3 लाख। तो टोटल 6.5 लाख माइनस 3 लाख, मेरे पास में नेट कितना बच गया 3.5 लाख। तो ऐसी परिस्थिति में दोस्तों करंट फाइनेंशियल ईयर में मेरे 3.5 लाख रुपए को नेट विनिंग मानते हुए 30% की रेट पर टैक्स करेगा लॉ। ऐसी समझ हमें यहाँ इस एग्जाम्पल से डेवलप होती है। सो आई होप ये जो नेट विनिंग का एक तरीका मैंने आपके समक्ष रखा वो आपको समझने में, अ, सिद्ध करेगा, हेल्प करेगा, क्योंकि नेट विनिंग की फाइनली कैलकुलेशन कैसे की जाएगी। और इसी नेट विनिंग पर दोस्तों फिर 115 डबल बी जे के हिसाब से आपको 30% टैक्स रेट देनी होगी। दोस्तों अब बात करता हूँ what is relevant head of income, क्योंकि चलिए आपके पास में नेट विनिंग आ गई, ऑनलाइन गेमिंग से आ गई, तो क्या Income Tax का कोई हेड भी समझना है क्या कि किस हेड में ये इनकम जाकर के बैठेगी? तो बोला साहब ये इनकम या तो पीजीबीपी में टैक्स होनी चाहिए, यानी बिजनेस प्रोफेशन की इनकम मानी जाए, या ये कैपिटल गेन की इनकम मानी जाए या ये अदर सोर्स की इनकम मानी जाए। तो मेरी यहाँ पर ये मान्यता है या सोच है कि मेरी ओपिनियन में भारत सरकार इसे अदर सोर्स की इनकम मानेगी। तो आप चाहे किसी भी हेड में इसको लेकर के जाएँ, 115 डबल बी जे नेट विनिंग पर आपके 30% के टैक्स लगाने की मंशा रखता है, ये बात हमें ध्यान रखनी है। और प्राइमा फेसाई मेरी मान्यता है कि ये इनकम आपकी अदर सोर्स की इनकम मानी जाएगी। दोस्तों, जब मैं ऑनलाइन गेम से हुई विनिंग की बात करता हूँ तो एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ये भी आता है कि टैक्सेशन ऑफ बोनस और रेफरल बोनस और इंसेंटिव और प्रमोशनल मनी और discount, how it is going to take place. कि जब हम ऑनलाइन गेमिंग चलते हैं, उसमें जाते हैं, तो ऑनलाइन गेमिंग में बहुत सारी साइट्स हैं जो प्रॉम्प्ट करती हैं कि आप ज्वाइन करिए, ज्वाइनिंग बोनस आपको से 200 पॉइंट, 500 पॉइंट, 1000 पॉइंट मिलेगा। तो ये जो पॉइंट्स हमें मिल रहे हैं, क्या ये हमारी नेट विनिंग का हिस्सा होंगे? तो इसका उत्तर इस क्वेश्चन के उत्तर से मिलेगा कि जो आपको bonus, referral bonus, incentive, promotional money, discount वगैरह मिल रहा है, are they allowed to be used for playing online games only और they are recharacterised and then allowed to be withdrawn. अगर आपको ऐसे प्रमोशनल बोनस वगैरह जैसे figure allowed to be withdrawn का ऑप्शन है कि जैसे मुझे 500 पॉइंट मिले और मैं चाहूं कि साहब अब मैं ये 500 पॉइंट निकाल लेता हूं वापस, तो फिर वो भी आपकी नेट विनिंग का हिस्सा बनेंगे। और यदि आपको वापस निकालने की सुविधा नहीं है, केवल उनसे आपको गेम खेलने की सुविधा मिल रही है, तो ऐसी परिस्थिति में दोस्तों टैक्सेबिलिटी नहीं आनी चाहिए। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट क्लैरिटी यहां I hope will be useful to you. दोस्तों, अब एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके सामने रखता हूं कि can deductions for expenditure be claim against the online gaming income. कि ऑनलाइन गेमिंग में जब आप जाते हैं तो आपको उस इनकम को कमाने के लिए कुछ खर्चे हो सकते हैं, जैसे इंटरेस्ट एक्सपेंस, आपने मनी उधार ली, उधार लेकर के ऑनलाइन गेमिंग किया। मेरी अदरवाइज राय यह है ऐसा गलती न करें। कमीशन ब्रोकरेज आपसे रिलेवेंट प्लेटफॉर्म ने लिया होगा तो वो तो सर शामिल है आपकी नेट विनिंग की कैलकुलेशन में, मैं मान लेता हूं। प्लेटफॉर्म की फीस भी आपके A plus D minus B plus C के फॉर्मूला में मेरी ओपिनियन में शामिल है। जीएसटी भी शायद उस फॉर्मूले तक बैठ जाएगा। लेकिन ये जो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में आपका इंटरेस्ट का एक्सपेंस है, ये दोस्तों कहीं भी आपको उस फॉर्मूला में नहीं मिला। और जब फॉर्मूला में नहीं मिला तो मेरा मानना है कि क्योंकि इंटरेस्ट का फिगर फॉर्मूला में नहीं दिया तो आपके नेट विनिंग के टैक्सेशन में अगर आपके बोरोड फंड से इंटरेस्ट दिए हैं या देने का कोई एक्सपेंडिचर है तो आपकी नेट विनिंग में क्योंकि इस इंटरेस्ट के स्पष्ट रूप से घटाने का प्रावधान नहीं है तो आपको यहाँ इंटरेस्ट एक्सपेंस मिलने की संभावना नहीं है। तो इससे फिर एक बात सिद्ध होती है कि इंटरेस्ट पर पैसा उधार लेकर के ऑनलाइन गेमिंग में कृपया निवेश न करें।
तो एक क्वेश्चन दोस्तों आता है कि whether set off of loss is allowed in online gaming. आप कहेंगे अनूप जी ये कैसे होता है? देखिए अब दो चीजें हो सकती हैं। मैं अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर गया, एक प्लेटफॉर्म पे पैसा कमाया, दूसरे में गवाया। हो सकता है एक जगह मेरी नेट विनिंग पॉजिटिव थी, एक जगह मेरी नेट विनिंग नेगेटिव थी। तो अगर मेरी नेट विनिंग नेगेटिव है और एक जगह नेट विनिंग पॉजिटिव है तो क्या दोनों आपस में सेट ऑफ नहीं हो सकती? कॉन्सेप्चुअली दोस्तों मैं मानता हूँ कि क्योंकि I am a student of income tax law, तो मैं मानता हूँ कि हाँ साहब सेट ऑफ होना चाहिए, परंतु प्रेजेंटली इनकम टैक्स लॉ में इस विषय में कोई स्पष्ट हाँ या ना नहीं की गई, और जब ना नहीं की गई तो मैं तो मानता हूँ कि साहब असेसी के फेवर में बात होनी चाहिए, परंतु ये भविष्य में पता चलेगा कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट इस तरीके के सेट ऑफ को परमिट करता है या नहीं। पर मेरा मानना है कि साहब अगर एक प्लेटफॉर्म पे मैंने कमाया और एक प्लेटफॉर्म पे गवाया तो then in that case net में सेट ऑफ होना चाहिए। ये मेरी राय है, आवश्यक नहीं है कि ऐसी बात को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट माने भी। एक और इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या ऑनलाइन गेमिंग से हुई नेट विनिंग में आपको सेक्शन 80C के डिडक्शन जैसे एलआईसी प्रीमियम का पेमेंट, कोई होम लोन से रिलेटेड प्रिंसिपल का पेमेंट, पीपीएफ के कंट्रीब्यूशन, पहले तो कमाए वहाँ ये एक चैलेंज, फिर चलिए कमा लिया किसी ने तो अब उसने इन्वेस्ट करना शुरू किया, क्या उनके डिडक्शन मिलेंगे? प्राइमा फेसाई मुझे नहीं लगता सर ये डिडक्शन मिलेंगे, क्योंकि 115 डबल बी जे की रीडिंग चैप्टर 6 ए के डिडक्शंस को अलाउ करने की बात नहीं कर रही, तो मुझे नहीं लगता कि 80C के डिडक्शन ऑनलाइन गेमिंग से हुई नेट विनिंग में मिल सकेंगे। आइए एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन रखता हूँ, whether basic exemption benefit may be claimed against online gaming income. क्या ऑनलाइन गेमिंग की इनकम में से आपको बेसिक एग्जम्पशन लिमिट, जैसे किसी ने बोला अनूप जी हमने तो ये सुना 7 लाख रुपए तक की टोटल इनकम पर न्यू रिजीम में टैक्स नहीं लगता, तो फिर अगर 7 लाख तक की नेट विनिंग है हमारे पास में ऑनलाइन गेमिंग से तो टैक्स तो नहीं लगना चाहिए अल्टीमेटली, और मान लीजिए टीडीएस कटा है तो रिफंड हो जाए। तो आप इस प्रश्न का उत्तर हाँ में सुनना चाहते हैं, पर एक ऑप्शन ना भी हो सकता है। मुझे मुश्किल लगता है सर कि आपको ऑनलाइन गेमिंग से हुई नेट विनिंग पे बेसिक एग्जम्पशन लिमिट की बेनिफिट मिलेगी। आज की डेट में लॉ की जो रीडिंग है वो इस व्यवस्था को पोषित या प्रमोट नहीं करती, तो मुझे डाउट है इस विषय में कि आपको बेसिक एग्जम्पशन लिमिट का बेनिफिट ऑनलाइन गेमिंग की नेट विनिंग में से मिलेगा। तो चांसेस आर कि से किसी ने 2 लाख रुपए भी कमाए तो उसको सीधे 30% टैक्स देना पड़ेगा। ये एक बड़ी खतरनाक व्यवस्था 115 डबल बी जे की रीडिंग से लगती है। दोस्तों अगली क्लैरिटी लेना चाहता हूँ इस विषय पर कि losses from online gaming be carried forward. Suppose किसी को लॉस हो गया, सारे प्लेटफॉर्म से लॉस हो गया, ये एक प्लेटफॉर्म पर बड़ा लॉस हो गया, ईश्वर ना करे ऐसा हो, परंतु ऐसा भी देखने में आता है, तो क्या आपके लॉसेस कैरी फॉरवर्ड होंगे? अब दोस्तों अगर मैं ये कहता हूँ कि अदर सोर्स की इनकम है तो अदर सोर्स की इनकम में तो कैरी फॉरवर्ड करने की प्रावधान नहीं है, तो अगर अदर सोर्स में आपकी रिपोर्टिंग है तो लॉसेस कैरी फॉरवर्ड नहीं होंगे। अगर बिजनेस है तो बिजनेस में कैरी फॉरवर्ड का प्रावधान हो सकता है मिले। तो इस विषय में लॉ में आज की डेट में पुनः कहूँगा क्लैरिटी नहीं है। मेरी पर्सनल अंडरस्टैंडिंग तो ये है कि साहब अगर किसी व्यक्ति के पास में ऑनलाइन गेमिंग से नुकसान हो गया तो उस नुकसान को बेचारे को कैरी फॉरवर्ड तो करने दो। चलो जी आप उसकी दूसरी इनकम से नहीं सेट ऑफ करने दो, मैं वहाँ तक समझूं, हालाँकि इस विषय में भी मना नहीं है लॉ में, पर कम से कम उसको कैरी फॉरवर्ड तो करने दो। पर पुनः कहूँगा दोस्तों लॉ में इस विषय में स्पष्ट व्यवस्था नहीं है, और जब स्पष्ट व्यवस्था नहीं है तो बहुत सी बार इनकम टैक्स डिपार्टमेंट असेसी के अगेंस्ट जाना चाहता है, परंतु असेसीज भी यहाँ पर अपनी लड़ाई लड़ सकते हैं और हो सकता है आप अपील में कुछ इस प्रकार का रिलीफ ले पाए। एक और इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट समझिए sir, TDS on winning from online games की भी बात की गई, क्योंकि जब टैक्स लगता है 115 डबल बी जे में तो रिलेवेंट प्लेटफॉर्म जब आपको पेमेंट करेगा नेट विनिंग का तो या आपके विड्रॉल का तो वो टीडीएस काटेगा। तो सेक्शन 194 बी ए ये व्यवस्था करता है, ये भी नया सेक्शन आया था फाइनेंस एक्ट 2023 से इनकम टैक्स एक्ट 1961 में, जिसने कहा notwithstanding anything contained in any other provision of this act, any person responsible for paying to any person any income by way of winning from any online game during the financial year shall deduct income tax on the net winning in his user account computed in the manner as may be prescribed at the end of the financial year at the rate in force. तो ये बात तो इन्होंने क्लियर कर दी कि at the end of the financial year आपका टीडीएस काटा जाएगा, ठीक है। कौन सी रेट से, जो अभी हमने बात करी डबल बी जे सेक्शन में 115 डबल बी जे में 30%। Provided that in case where there is withdrawn from the withdrawal from the user account during the financial year, the income tax shall be deducted at the time of such withdrawal on the net winning comprised in such withdrawal as well as on the remaining amount of net winning in the user account computed in the manner as may be prescribed at the end of the financial year. तो अगर आप बीच में विड्रॉ करते हैं तो जब जब विड्रॉ करेंगे तब भी आपका टीडीएस कटेगा, और at the end of the year जो आपका नेट विनिंग का बैलेंस उनके पास आएगा उस पर भी टीडीएस कटेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको डुप्लीकेट डबल टीडीएस कट रहा है। सरकार ये कहना चाहती है कि अगर आप पैसे नहीं निकालते तो ईयर एंड पे नेट विनिंग कैलकुलेट होगी, रिलेवेंट प्लेटफॉर्म की टीडीएस कट जाएगा ईयर एंड पर। और अगर आपने during the year net winning निकाली, अब ये नेट विनिंग की कैलकुलेशन रूल 133 में की, की जाएगी और वहाँ बहुत सारे नेट विनिंग के अलग फॉर्मूले भी दिए गए हैं। आपको जागरूक हो तो 133 rule of income tax rule 1962 का अध्ययन करिए, आपकी और आँखें खुलेंगी। मैं ये कहना चाहता हूँ सर कि लॉ ने ये व्यवस्था कर दी है कि नेट विनिंग पर टीडीएस भी कटेगा। ड्यूरिंग द ईयर विड्रॉल करेंगे तो विड्रॉल पे कटेगा, और अगर विड्रॉ नहीं किया तो ईयर एंड पर क्लोजिंग नेट विनिंग के बैलेंस पर आपका टीडीएस 194 बी ए सेक्शन में कटेगा। बात करता हूं दोस्तों इस विषय में whether credit of tax deducted at source be claimed in ITR filing, why not. जब आपका टीडीएस कटा है 194 बीए में और आप रिटर्न भरेंगे तो आपको 115 डबल बी जे सेक्शन में अपनी इनकम रिपोर्ट करनी है। वहां जो 30% टैक्स बनेगा और इधर जो रिलेवेंट प्लेटफॉर्म ने आपका 30% टैक्स काटा है, उन दोनों का आपस में मिलान हो जाएगा और फाइनली आपको उतने तक की टैक्स क्रेडिट मिलेगी आपकी फाइनल टैक्स लायबिलिटी में से, जितना टीडीएस आपका रिलेवेंट प्लेटफॉर्म ने ऑलरेडी काट लिया है। अंत में दोस्तों यही कहना चाहूंगा कि ऑनलाइन विनिंग पर मुझे बहुत सारे क्वेश्चन इन दिनों लगातार आ रहे थे, तो मुझे लगा इस विषय में जनता जनार्दन की सेवा के लिए एक व्यापक वीडियो बना करके आपके समक्ष लेकर के आऊं। I hope this video will serve, will serve the purpose for which it is made, और बहुत से लोगों का ज्ञानवर्धन यहाँ नेट विनिंग के एस्पेक्ट पर अब हुआ होगा। मेरी, अ, सलाह तो ये है कि ऑनलाइन गेमिंग से बचें। Gaming is also a kind of speculation, but in India this activity is continuously enhancing because of the internet services, because of the youth, because of the availability of data in your hands. So I cannot prevent you from doing so, but if you are doing it, please be aware about the taxation aspect as I have discussed in this video. I hope you would found the content, or you had rather found the content useful to you. Thank you for being with me. Wishing you all the best. Jai Hind.